गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप लोग? होप सो बहुत अच्छे हो। आप लोगों की ऑलमोस्ट तैयारी हो चुकी होगी, आपका मेंस एग्जाम आ रहा है और आप लोगों को जैसे कि पता है कि हमारी जो DCM की टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें ये लास्ट मेजर है आपके पास में, मेजर थ्री बाई थ्री, मेंस का भी और एडवांस का भी। तो हम लोग इसका सॉल्यूशन वगैरह देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं भैया बिना टाइम गंवाए। आ, मैं डॉक्टर रवि जांगिड़, मैं आप लोगों को ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक का सारा सॉल्यूशन करवाऊंगा और फिजिकल का सॉल्यूशन आप लोगों को टीसी गुप्ता सर करवाएंगे, ठीक है। तो मैं जो भी क्वेश्चन है अपने रिलेटेड ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक के वो स्टार्ट कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a redox reaction. Redox reaction कौन सी रिएक्शन होती है भैया? रिडॉक्स रिएक्शन जहां पे ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन होता है। अगर मैं सबसे पहला देखूं बर्निंग कैंडल, तो यहाँ पे क्या होता है? कंबशन रिएक्शन है। कैंडल मतलब हाइड्रोकार्बन हो गए और हाइड्रोकार्बन जो होंगे वो किस में चेंज होंगे? CO2 के अंदर चेंज होंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज आएगा। तो burning of candle is a redox reaction. Second, rusting of iron, बिल्कुल पढ़ते हो कि जो आयरन होता है वो Fe plus three मतलब हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में चला जाता है, तो ये भी क्या है? ऑक्सीडेशन रिडॉक्स रिएक्शन है। Dissolving a salt in water, अगर मैं किसी भी सॉल्ट को वाटर में डिसॉल्व करता हूं, जैसे बहुत सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूं, NaCl लिया मैंने और इसको मैं वाटर में डिसॉल्व करूं तो देखो क्या बनेगा मेरे पास में। मेरे पास में इधर बन जाएगा एक बेस और एक मेरे पास में एसिड बन जाएगा, NaOH plus HCl बन जाएगा। तो अगर मैं इसको देखूं तो क्या किसी की ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज हुआ? नहीं, Na plus पहले भी यही था, अभी भी यही है, और HCl chlorine भी माइनस वन था, अभी भी माइनस वन है। ऑक्सीडेशन स्टेट में कोई चेंजेस नहीं हुए। तो भैया ये हमारे पास में क्या होगा? एक रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है, रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जांपल नहीं है, ये आंसर हो जाएगा। Dissolving zinc in dilute H2SO4, zinc को अगर हम लोग डाइल्यूट, डाइल्यूट है, डाइल्यूट H2SO4 में डिसॉल्व करूं तो मेरे पास में ZnSO4 बन जाएगा और H2 gas बाहर लिबरेट हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे भी Zn जो है वो जीरो से कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में गया? जीरो से प्लस टू में गया। तो ये क्या है? ये भी एग्जाम्पल है रिडॉक्स रिएक्शन का। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? थर्ड थर्ड आंसर हो जाएगा। चले हम लोग आगे नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following compounds on thermal decomposition yield a basic as well as an acidic oxide? ऐसा कौन सा है जो एक बेसिक ऑक्साइड भी देता है और एक एसिडिक ऑक्साइड भी देता है? देखो भैया, अगर हम लोग KNO2 जो है इसको डिकम्पोज करें, इसको हीटिंग करें, तो हमारे पास में इस तरीके के जो सॉल्ट है वो क्या बनाएंगे? ये बनाएंगे K two O plus N two plus O two, high heating करने पे, हाई हीटिंग करने पे। तो यहाँ पे ऐसा कोई सॉल्ट मुझे नहीं बन रहा जो एसिडिक भी हो और बेसिक भी हो। Z N C O three क्या बना देगा ये, Z N O plus C O two बना देगा। अब ये ऑक्साइड जो है वो कैसा है, एम्फोटेरिक है, और ये कैसा है, एसिडिक है। लेकिन हमें क्या बोला, हमें बेसिक एंड एसिडिक चाहिए। N A two C O three इसका डिकम्पोजिशन तो होता ही नहीं है, हीटिंग इफेक्ट नहीं करते हम लोग। सी ए सी ओ थ्री, इसको देखो भैया सी ए सी ओ थ्री है, इसको डिकम्पोज करोगे, थर्मली हीट करोगे तो क्या बनेगा, सी ए ओ बनेगा प्लस सी ओ टू बनेगा। जहां पे सी ए ओ जो है वो कैसा है, एक बेसिक ऑक्साइड है, और जो सी ओ टू जो है वो क्या है, एक एसिडिक ऑक्साइड है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सेकेंड आंसर हो जाएगा। आ गई बात समझ में? चलें हम लोग आगे, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग the correct order of second ionization energy of C N O and F. इनकी सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर पूछा है, ठीक है। तो अगर हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, इनका कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं। ये क्या होता है, two S two two P two. Nitrogen क्या होगा मेरे पास में, two S two two P three. Oxygen क्या होगा मेरे पास में, two S two two P four, और ये two S two two P five है। अब मुझसे पूछा है सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी, तो भैया हर एक में से एक एक इलेक्ट्रॉन कम करके उसका कॉन्फ़िगरेशन लिख दो। ये मैं लिख रहा हूँ, डायरेक्टली लिख रहा हूँ, टू पी वन, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन कम करोगे क्या बचेगा आपके पास में, टू पी टू, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन कम करोगे क्या बचेगा आपके पास में, टू पी थ्री, और इसमें से एक इलेक्ट्रॉन कम करोगे क्या बचेगा आपके पास में, टू पी फोर बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें इनकी आयनाइजेशन एनर्जी के अकॉर्डिंग वैल्यू रखनी है। तो देखो भैया सबसे स्टेबल जो होगा या सबसे ज्यादा जो आयनाइजेशन एनर्जी होगी वो किसकी होगी, इसकी हाफ फील्ड वाले की, टू पी थ्री वाले की, इन सब में। तो सबसे पहले कौन आएगा, ऑक्सीजन आएगा। ऑक्सीजन के बाद में टू पी थ्री के बाद में किसको रखते हैं हम लोग, टू पी फोर को रखेंगे। टू पी फोर किसका है, फ्लोरीन का है। टू पी फोर के बाद में हम लोग इसको रखेंगे टू पी टू को, जब और कोई नहीं है तो टू पी टू रखेंगे, तो नाइट्रोजन आएगा, और सबसे लास्ट में कौन आएगा, ये आएगा कार्बन। तो ये ऑप्शन कौन सा हुआ मेरे पास में, फर्स्ट ऑप्शन हो गया, सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, इसका आईयूपीएसी नेम बताना है, ठीक है। एक कीटोन है ग्रुप मेरे पास, एक एस्टर है। प्रायोरिटी सीरीज में कौन पहले आता है, एस्टर पहले आता है। तो हम लोग नंबरिंग कहां से स्टार्ट करेंगे, इसको फर्स्ट देंगे, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ नंबर देंगे। अब यहाँ पे देखो इस एस्टर से कौन जुड़ा हुआ है, सी टू एच फाइव जुड़ा हुआ है। सी टू एच फाइव मतलब इथाइल हो गया मेरे पास, ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे सबसे पहले इथाइल, क्योंकि एस्टर में जब भी नेमिंग करते हैं तो सबसे पहले नाम किसका लिखते हैं, जो एस्टर में ऑक्सीजन से इधर जुड़ा हुआ है, जो कि सी टू एच फाइव है, इथाइल है। इथाइल के बाद में सेकंड नंबर पे कौन है, एक कीटो, कीटो लिख सकते हो, ऑक्सो लिख सकते हो। तो टू कीटो साइक्लोपेंटेन है और ये कार्बोक्सिलेट लिखेंगे। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है मेरे पास में, सेकंड ऑप, ये फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, इथाइल टू कीटो साइक्लोपेंटेन, और ये सी हमने हमारी पेरेंट चेन में काउंट नहीं किया, इसलिए एस्टर के लिए क्या लिखते हैं, कार्बोक्सिलेट लास्ट में सफिक्स। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, find out the correct representation of triple carbene. Triple बोल दें या ट्रिपलेट कार्बिन बोल दें, क्या होता है, दो तरीके के कार्बिन होते हैं हमारे पास में, एक ये जिनमें ये पेयर्ड होते हैं उन्हें हम लोग सिंगलेट कार्बिन कहते हैं, और एक जिनमें अनपेयर्ड होते हैं उन्हें हम लोग ट्रिपलेट कार्बिन कहते हैं। उनकी स्ट्रक्चर बतानी है। देखो भैया, ये जो स्ट्रक्चर है एक ही ऑर्बिटल में ये दोनों पेयर्ड है, ये किसका है, ये तो सिंगलेट कार्बिन का है, सिंगलेट कार्बिन का। तो ये ऑप्शन हमारे पास में नहीं हो सकता, हमें ट्रिपलेट का पूछा है। ये वाला यहाँ पे भले ही अलग-अलग ऑर्बिटल में दे रखा हो, लेकिन दोनों की स्पिन जो है वो कैसी दे रखी है, मुझे रिवर्स दे रखी है, तो ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। ऑप्शन कौन सा होगा, सेकंड वाला। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोनों सेम स्पिन के हैं, यहाँ भी दोनों सेम स्पिन के हैं, तो वो ट्रिपलेट कार्बिन का स्ट्रक्चर होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, which of the following molecule is expected to rotate the plane of polarized light. ये कुछ स्ट्रक्चर दे रखे हैं, इनमें से सिंपल सा ये बताना है कि कौन सा प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करेगा। तो भैया एक तरीके से हमसे क्या पूछा है, हमसे ये पूछा है कि कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ठीक है ना। जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होगा वही तो लाइट को रोटेट करेगा, ठीक है। और इसके लिए हम लोग कुछ अलग-अलग चीजें देखते हैं, या तो हम लोग देखते हैं कि कायरल सेंटर होना चाहिए, या फिर हम लोग देखते हैं कायरल एक्सिस होनी चाहिए, कायरल प्लेन होना चाहिए, हेलिसिटी कंपाउंड में प्रेजेंट होनी चाहिए। इस तरीके के हम लोग स्ट्रक्चर्स देखते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे देखूं तो मैं सिंपल कायरल सेंटर को देख के बता सकता हूं। सबसे पहले देखो, क्या पहले वाले में कोई कायरल सेंटर है? बिल्कुल भैया, ये ग्रुप एल्डिहाइड अलग है, ये H, C H two O H, O H, सब अलग-अलग ग्रुप है, तो कायरल सेंटर है, ये लाइट को रोटेट कर सकता है, ऑप्टिकली एक्टिव है। नेक्स्ट मैं अगर देखूं तो अगर इस कार्बन को देखें जहां पे एस एच लगा हुआ है, इधर इथाइल है, और भैया इधर भी तो इथाइल ही है, दो सेम ग्रुप हो गए इथाइल इथाइल, क्या ये कायरल सेंटर हो सकता है? नहीं, ये नहीं हो सकता, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसको, यहाँ पे कायरल सेंटर तो है आपके पास में दो दो, लेकिन साथ में मॉलिक्यूल में क्या प्रेजेंट है, प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। और प्लेन ऑफ सिमेट्री होता है तो मॉलिक्यूल क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। नेक्स्ट अगर इसकी बात करूं तो यहाँ पे क्या है मेरे पास में, दो हाइड्रोजन ग्रुप प्रेजेंट है, और दो हाइड्रोजन मतलब क्या ये कायरल सेंटर हो सकता है? नहीं हो सकता, ये भी कायरल सेंटर नहीं हो सकता। तो मेरे पास में आंसर क्या आ जाएगा, ओनली फर्स्ट वन। बात क्लियर? चले हम लोग आगे नेक्स्ट देखते हैं। ओके, ये एक रिएक्शन दी है हमें, हीटिंग साइन दिया है, फिर I two N A C H three O three, इसके साथ में रिएक्शन करनी है। ठीक है, देखते हैं भैया। देखो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले डील्स एल्डर रिएक्शन करवाएंगे। ये मुझे साइक्लोपेंटाडाइन और इसके बीच में रिएक्शन करवानी है, तो मैं इस तरीके से बना लेता हूं इसको। यहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इसकी रिएक्शन हम लोग, ये डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ सी ओ ओ एच ग्रुप है, इसके साथ में जब रिएक्शन करवाएंगे तो कौन सी रिएक्शन है, थर्मल कंडीशन दे रखी है, डील्स एल्डर रिएक्शन हो जाएगी। ये इलेक्ट्रॉन्स इधर शिफ्ट, ये इलेक्ट्रॉन्स इधर शिफ्ट और ये इधर बीच में शिफ्ट। ठीक है, तो अगर इसको हम लोग देखें तो क्या बनेगा, इस तरीके से एक बाईसाइक्लो स्ट्रक्चर बना देंगे हम लोग, डबल बॉन्ड, और यहाँ पे कौन है अटैच मेरे पास में, सी ओ ओ एच। ठीक है, ये हम लोगों ने बना दिया। अब मुझे आगे देखो, आगे क्या दे रखा है, मुझे रिएक्शन करवानी है आई टू के साथ में और फिर बेस दे रखा है मुझे। आई टू के साथ में जब रिएक्शन करवाऊंगा, आई टू के साथ में जब रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास में, इधर सबसे पहले आयोडोनियम आयन बन जाएगा, ये पॉजिटिव चार्ज आएगा इधर। ठीक है, सी ओ एच ऑब्वियसली यहाँ पे जुड़ा हुआ है हमारे पास। अब जब बेस डालेंगे हम लोग, जो भी मुझे बेस दे रखा है N A O minus C H three, ये जो बेस दे रखा है ये क्या करेगा, एसिडिक हाइड्रोजन को निकालेगा, सबसे पहले उसे एलिमिनेट करेगा, एक्सट्रैक्ट करेगा। तो हम लोगों ने ये एसिडिक हाइड्रोजन जो है वो एब्स्ट्रैक्ट करवाया और हमारे पास में बन गया सी डबल बॉन्ड ओ और इधर ओ माइनस। अब देखना भैया, ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे अटैक करेगा, इसकी रिंग ओपनिंग करेगा और हमारे पास में प्रोडक्ट बन गया यहाँ पे आयोडीन, इधर ऑक्सीजन, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। हमें जो आंसर दे रखा है वो स्टीरियो के साथ में दे रखे है, तो अब हम लोग यहाँ पे स्टीरियो और इंक्लूड करके देख लें। जब डबल बॉन्ड के ऊपर अटैक करवाना तो ये जो आयोडोनियम आयन है ये मेरे पास में वेज पे या डैश पे किधर भी बन सकता है, तो मैंने इसको वेज पे बना दिया, आयोडोनियम आयन को किधर बना दिया, वेज पे बना दिया। अब ये क्या करेगा, एसिडिक हाइड्रोजन को निकाला और ये अटैक किधर से करेगा, ये डैश से, रिंग के बैक साइड से अटैक करेगा, मतलब डैश से अटैक करेगा। तो आयोडीन किधर आएगा मेरे पास में, आयोडीन वेज पे रहेगा, और ये अगर मैं चाहूं तो मैं इसको डैश पे बना सकता हूं, डैश टाइप से बना सकता हूं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर है। अब देख लो भैया, ऐसा स्ट्रक्चर हमें कहाँ पे दे रखा है, क्या फर्स्ट वाला है? नहीं, दो आयोडीन दे रखा है, इधर डबल बॉन्ड दे रखा है, ये भी नहीं हो सकता, बिल्कुल ये थर्ड वाला हो जाएगा। आयोडीन हमें वेज पे दे रखा है, ये दे रखा है, जिधर इसने अटैक किया उस कार्बन पे आयोडीन नहीं रहेगा, तो मेरा आंसर क्या होगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चले हम लोग आगे, पूरी मैकेनिज्म के साथ में हमने इसकी बात कर ली। नेक्स्ट देखते हैं, NaNH2 दे रखा है, ये एक रिएक्शन दे रखी है हमें, एनिसॉल है, मेटा पोजीशन पे ब्रोमीन लगा रखा है, स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा है, हीटिंग भी दे रखा है, मेजर प्रोडक्ट पूछा है ए क्या बनेगा और रिएक्शन किस टाइप की है, ठीक है। मेजर प्रोडक्ट भी दिया है और हम लोगों से ये भी पूछ लिया भैया रिएक्शन किस टाइप की रिएक्शन है, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि अगर मुझे स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा है, रिंग में कोई भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं है, ठीक है, तो कौन सी मैकेनिज्म करवाएंगे हम लोग, बेंजाइन मैकेनिज्म करेंगे। अगर इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता तो मैं ARSN2 की बात कर सकता था, लेकिन अभी नहीं करूंगा, अभी डोनेटिंग ग्रुप दे रखा है, तो मैं अब सीधा सीधा क्या देखूंगा, मैं यहाँ पे बेंजाइन मैकेनिज्म करवाऊंगा। तो देखो भैया, ये मैंने एनिसॉल बनाया, इधर OCH3 group को अटैच किया, यहाँ पे मेटा पोजीशन पे ब्रोमीन लगा हुआ है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग बेस क्या काम करेगा, एसिडिक हाइड्रोजन को निकालेगा, HA या फिर HB, मतलब आपको बेंजाइन बनाना है। कौन सी वाली बेंजाइन बनाओगे ये ये ग्रुप डिसाइड करेगा। इसका कौन सा इफेक्ट देखेंगे हम लोग, माइनस आई इफेक्ट देखेंगे, क्योंकि केवल इंडक्टिव इफेक्ट देखा जाता है इधर। तो माइनस आई, माइनस आई है तो कौन सा वाला हाइड्रोजन ज्यादा एसिडिक होगा, HA वाला ज्यादा एसिडिक होगा। बेंजाइन जो हम लोग बना रहे हैं वो ये बना देंगे, ये OCH3 हम लोगों ने ये बेंजाइन बना दिया।
अब इस बेंजाइन के ऊपर जब NH2 minus जो मेरे पास में न्यूक्लियोफाइल है उसका अटैक करवाएंगे तो देखो ये माइनस आई है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी किधर मूव करेगी, ऊपर की तरफ मूव करेगी, मतलब नेगेटिव चार्ज मेरे पास ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे ऊपर वाले कार्बन पे होगा, तो यहाँ पे डेल पॉजिटिव हो सकता है। तो हमारा न्यूक्लियोफाइल इधर अटैक करेगा इस पोजीशन पे, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऊपर की तरफ, मेजर प्रोडक्ट की मैं बात कर रहा हूं, तो मेरे पास में मेजर प्रोडक्ट ये बनेगा इधर NH2, आप हाइड्रोजन उसे दे दोगे तो जो नेगेटिव चार्ज आ रहा है वहां पे मैंने हाइड्रोजन लगा दिया, OCH3 बन जाएगा। ठीक है, ये हमारा प्रोडक्ट बना। और किस मैकेनिज्म से बनाया हम लोगों ने, बेंजाइन। पहले क्या किया हम लोगों ने, एलिमिनेशन करवाया, HA को एलिमिनेट किया है, एक्सट्रैक्ट किया है, तो पहले एलिमिनेशन बाद में एडिशन, बेंजाइन का ही नाम होता है एलिमिनेशन then addition, benzyne को ही। अच्छा चलो देखते हैं हम लोग, बिल्कुल ये प्रोडक्ट दे रखा है, नाम क्या दे रखा है, एलिमिनेशन एडिशन, सही है। तीसरा साइन सब्स्टिट्यूशन, लेकिन पोजीशन गलत है भैया, ये नहीं हो सकता, ये भी पोजीशन गलत है, नहीं हो सकता। लास्ट वाली पोजीशन, मतलब दो ही प्रोडक्ट मुझे सही दे रखे हैं, एक का नाम एलिमिनेशन एडिशन, इसका नाम एडिशन एलिमिनेशन दे रखा है। क्या हमने पहले एडिशन करवाया? ना, हमने पहले एलिमिनेशन करवाया बाद में एडिशन करवाया, तो मेरे पास में आंसर क्या होगा, फर्स्ट वन हो जाएगा। बात क्लियर है? चले हम लोग आगे, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसको देखो, एक रिएक्शन दे रखी है, रिएक्शन सीक्वेंस, तो हम लोग रिवर्स से स्टार्ट करते हैं। ये मुझे कार्बोनिल दे रखा है, तो जो ई होगा मेरे पास में, ई क्या होगा मेरे पास, मैं रिवर्स चल रहा हूं, इधर मुझे ये दे रखा है और ओजोनोलिसिस से बना है, ये किससे बना है, ओजोनोलिसिस से। तो ऑब्वियसली मेरे पास में जो यहाँ पे स्टार्टिंग मटेरियल होगा वो क्या होगा, इधर डबल बॉन्ड से दो फाइव मेंबर रिंग जुड़ी हुई, जिन्हें तुम ब्रेक करोगे तो ये मॉलिक्यूल मिल जाएगा, क्योंकि इसके अलावा मुझे कोई और दिया भी नहीं है। इससे पहले कंसंट्रेट H2SO4 डाला गया और हीटिंग, मतलब OH ग्रुप प्रेजेंट है इसमें। अगर कंसंट्रेट H2SO4 डाल रहे हो, हीटिंग कर रहे हो, डबल बॉन्ड बना रहे हो एल्कीन, तो मतलब यहाँ पे ऑब्वियसली आपके पास में क्या है, आपके पास में एल्कोहल ग्रुप इधर प्रेजेंट है, OH ग्रुप इधर आपके पास में है। नेक्स्ट देखिए, अच्छा फिर देखो भैया D बना दिया हम लोगों ने। D जो है वो इसके ऊपर अटैक करने से बना है, किसके ऊपर, कार्बोनिल और H3O positive के ऊपर अटैक करने से। कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है अपने पास में, उसका आपने इसके ऊपर अटैक करवाया, हाइड्रोलिसिस करवाया है। ठीक है, तो ये देखते हैं हम लोग, अगर मैं मुझे ये कार्बोनिल दे रखा है, इसके ऊपर किस ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक करवाऊं, यही लेना पड़ेगा। ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा, इधर OH बन जाएगा क्योंकि आपको H plus भी दे ही रखा है, तभी बनेगा ये अल्कोहल। ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया तो उससे पहले क्या दे रखा है आपको, B R two H nu दे रखा है, मतलब A जो है वो B R two H nu के ऊपर रिएक्शन करने से ये हमारे पास में बना है। तो ये किससे बना होगा, ऑब्वियसली मैंने ये फाइव मेंबर रिंग ली होगी, इसके ऊपर B R two H nu की रिएक्शन करवा रहा हूँ, ये बना, क्या बना, पहले बी आर बना, ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में मैंने इसके ऊपर एम जी ईथर ये डाला, तभी मैंने ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाया। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक इसके ऊपर अल्कोहल बना, concentrate H two S O four ये एल्कीन बना, फिर ओजोनोलिसिस करके ये बना दिया। तो हमसे ये ए पूछा है भैया, साइक्लोपेंटेन आ रहा है अपने पास में, तो आंसर देख लो कौन सा हो जाएगा, थर्ड वन आंसर हो जाएगा। बात क्लियर, चलें आगे। Give the decreasing order of following in the event of hydration or towards Na reaction, nucleophilic addition reaction. Group कौन अटैक कर रहा है, न्यूक्लियोफाइल। कहां पे अटैक करेगा, न्यूक्लियोफाइल को सिंपल सा पता है कि जहां भी उसे पॉजिटिव चार्ज मिलेगा ज्यादा से ज्यादा, जहां भी पॉजिटिव चार्ज मिलेगा ज्यादा से ज्यादा न्यूक्लियोफाइल वहां पे अटैक करेगा। और पॉजिटिव चार्ज मतलब रिएक्टिविटी जो होती है वो एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव होता है किससे, कीटोन से। Aldehyde are more reactive than ketone. अब एल्डिहाइड दो है मेरे पास, ये भी है ये भी है, लेकिन इसमें कौन लगा रखा है, बी आर। और बी आर का कौन सा इफेक्ट लगता है, माइनस आई इफेक्ट देखते हैं हम लोग, ब्रोमीन का यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट देखेंगे तो मतलब सबसे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज मेरे पास फोर्थ वाले में बनेगा, तो सबसे पहले आएगा फोर्थ, सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा। फोर्थ के बाद में थर्ड को लिखूंगा क्योंकि उसमें एल्डिहाइड है। थर्ड के बाद में अब ये दोनों कीटोन, कीटोन में भी जब ब्रोमीन लग रखा है तो माइनस आई ज्यादा होगा, तो क्या लिखूंगा, सेकंड, लास्ट में कौन आएगा, फर्स्ट। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव फोर्थ वन, फोर्थ के बाद में थर्ड, फिर सेकंड, फिर फर्स्ट। पहला ही ऑप्शन हमें दे रखा है ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, which of the following oxides of nitrogen is a coloured gas. Simple सा एग्जांपल है, बाकी सारे कलरलेस। ये जो NO2 होता है वो डार्क ब्राउन या फिर मैं कह दूं कि भैया ब्राउनिश गैस होती है, ठीक है। पढ़ते ही हो ये तो आप लोग बार बार जगह जगह पी ब्लॉक में भी पढ़ते हो, आपका जो सॉल्ट एनालिसिस है उधर भी देखते हो, कोऑर्डिनेशन में भी आता है, बिल्कुल।
नेक्स्ट देखते हैं, which of the following statement is not correct? Bis glycinato zinc is a optically active, ये ऑप्टिकली एक्टिव है, ठीक है। अगर जिंक प्लस टू है मेरे पास में, जिंक प्लस टू है तो कैसा बनेगा ये, कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा इसका, थ्री डी टेन। अब थ्री डी टेन है तो मतलब, और ग्लाइसिनेटो बाईडेंटेड लिगेंड है, बाईडेंटेड लिगेंड है जो कि दो हैं, तो मुझे कितने लिगेंड अटैच करने हैं यहाँ पे, कितना कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा, चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा। और डी ऑर्बिटल खाली है नहीं, तो क्या बनाऊंगा, एस पी थ्री बनाऊंगा, एस पी थ्री बनाऊंगा। इस तरीके से टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बनता है इसका। एक वेज डैश पे बना रहे हैं हम लोग, एक नॉर्मल ऐसे ही बना रहे हैं कि यहाँ पे मेरे पास ग्लाइसिनेटो जी एल वाई लिख रहा हूं मैं इसके लिए, ग्लाइसिनेटो अलग अलग ग्रुप होता है, एक सी ओ होता है इधर, एक एन एच होता है, ऑक्सीजन होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो ऊपर होगा, यहाँ पे मेरे पास में नाइट्रोजन जो है वो डोनेटिंग ग्रुप होगा। ऐसे ही इधर भी दोनों अलग अलग ग्रुप होंगे भैया। क्या इसमें मैं प्लेन ऑफ सिमेट्री लगा सकता हूँ? नहीं लगा सकता, क्योंकि दोनों के दोनों जो डोनेटिंग ग्रुप्स है वो दोनों डिफरेंट है इधर। तो ये क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव, ये स्टेटमेंट करेक्ट है भैया। हमसे क्या पूछा है, not correct, correct है। NiCl4 and PtCl4 minus two have different shape. हमें पता है NiCl whole four, निकल कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में है, निकल प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, थ्री डी एट कॉन्फ़िगरेशन होगा। और क्योंकि क्लोरीन एक वीक फील्ड लिगेंड है और ये मेटल भी कौन सा है, थ्री डी सीरीज का है, थ्री डी सीरीज का है, वीक फील्ड लिगेंड है, तो हम यहाँ पे जो बनाएंगे वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन बनाएंगे। लेकिन वही जब पी टी है तो भैया पी टी जो है वो फाइव डी सीरीज का है मेरे पास में, कौन सी सीरीज का है, फाइव डी सीरीज का। तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे वही थ्री डी एट लेकिन डी एस पी टू बनेगा, क्योंकि फोर डी फाइव डी सीरीज के साथ में अगर वीक फील्ड स्ट्रॉन्ग फील्ड कैसे भी आए वो हमेशा इसी तरीके से पेयरिंग करते हैं, ठीक है ना। सी एफ एस सी में देखते हैं हम लोग। तो भैया ये हैव डिफरेंट शेप, बिल्कुल एक का एस पी थ्री टेट्राहेड्रल, एक का square planar. N I C N whole four minus four is a square planar complex. भैया ध्यान से देखना, माइनस फोर दिया है इधर, ठीक है। तो निकल जो है, निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हुई इधर, zero. N I C N whole four minus four दिया तो निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो। कितने electron, three D eight four S two. ये भी क्या हो जाएंगे, डी में भरने पड़ेंगे मुझे दस के दस इलेक्ट्रॉन। तो क्या डी में कोई खाली जगह बची? नहीं, डी तो पूरा का पूरा भर जाएगा। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा मेरे पास में, एस पी थ्री, ये सारे के सारे डी में फिल हो जाएंगे, डी टेन हो जाएगा ये। तो क्या बना, डी में कोई जगह खाली बची नहीं, चार लिगेंड मुझे भरना है तो एस पी थ्री काम में लूंगा। एस पी थ्री है तो ये क्या होगा, टेट्राहेड्रल होगा, ना कि स्क्वायर प्लेनर। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है।
अगला NiCN whole four minus two and NiCO whole four have the same magnetic moment. NiCN whole four minus two है तो मतलब निकल कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में, निकल प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, थ्री डी एट हो गया। साथ में स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो क्या करेगा, सबकी पेयरिंग करेगा, पेयर्ड होंगे सारे के सारे, तो मैग्नेटिक मोमेंट कितना आएगा इसका, जीरो। ऐसे ही NiCO whole four, निकल किसमें, जीरो में, दस के दस भर जाएंगे, इसमें भी मैग्नेटिक मोमेंट कितना आएगा, zero. Have same magnetic moment, correct है स्टेटमेंट। तो मुझसे पूछा था not correct, not correct कौन सा है भैया, थर्ड, आंसर थर्ड हो जाएगा। चलें आगे, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Carbide which gives propyne on hydrolysis. Carbide अलग अलग तरीके के होते हैं। अगर मेरे पास में सी माइनस फोर का है तो उसे मिथेनाइड कहते हैं। ऐसे ही अगर मेरे पास में C two minus two type का है, ठीक है, C two minus two type मतलब ये इस तरीके से ट्रिपल बॉन्ड माइनस माइनस ऐसे बना देते हैं हम लोग। ये क्या होता है, एसिटाइलाइड कार्बाइड होता है, एसिटाइलाइड। और एक होता है हमारे पास में इस तरीके का सी थ्री माइनस फोर, तीन कार्बन है, इस पे माइनस वन चार्ज है, इस पे माइनस थ्री चार्ज है। इसे क्या कहते हैं हम लोग, एसिटाइलाइड। किसमें है भैया ये, इसमें है मैग्नीशियम में, लास्ट वाले में, ठीक है। ये मीथेन बनाएगा, ये मीथेन बनाएगा, इधर से भी मीथेन बना देंगे हम लोग। एक मिनट, इसमें मीथेन तो नहीं बनाएंगे, ठीक है। ये इंटरस्टिशियल कार्बाइड दे रखा है सी ए सी टू, इससे हम लोग C H triple bond C H बना देंगे और इससे क्या बनाएंगे, इससे प्रोपाइन बनाएंगे, इससे प्रोपाइन बनाएंगे, C H triple bond C C H three. Clear है बात? चले हम लोग आगे, चलो नेक्स्ट देखते हैं। Disproportionation is not shown by. Disproportionation कौन शो कर सकता है? डिस्प्रोपोर्शनेशन का मतलब क्या होता है कि उसमें इस तरीके से रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है कि उसी का ही ऑक्सीडेशन भी होता है, उसी का ही रिडक्शन भी होता है। एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन, एक ही एलिमेंट का रिडक्शन, उसे हम लोग डिस्प्रोपोर्शनेशन कहते हैं। और वो वही शो कर सकता है जो अपनी इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट में हो, मतलब वो उस ऑक्सीडेशन स्टेट से ऊपर भी जा सकता है, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में भी जा सकता है और वो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में भी जा सकता है। वही डिस्प्रोपोर्शनेशन शो करता है। भैया यहाँ पे देखो एन जो है वो क्या होगा, प्लस फाइव में है, तो वो शो कर सकता है डिस्प्रोपोर्शनेशन। अच्छा, can not shown by, ठीक है, can not, तो ये शो नहीं कर सकता। बाकी C L two O five की बात करूं तो प्लस फाइव में है, वो प्लस सेवन में भी जा सकता है, नीचे plus three, plus two, minus one उनमें भी जा सकता है।
प्लस थ्री, प्लस वन और माइनस वन में भी जा सकता है। C L two O three कौन से में है, प्लस थ्री में, तो ये ऊपर भी जा सकता है, प्लस फाइव में जा सकता है, प्लस सेवन में जा सकता है। नीचे अगर हम लोग बात करें तो प्लस वन भी है, माइनस वन भी है, तो ये भी शो कर सकता है। सी एल टू ओ कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस वन है, ये माइनस वन में भी जा सकता है, हायर भी जा सकता है। ये जो है ये शो नहीं कर सकता क्योंकि ऑलरेडी अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में प्लस फाइव में। ठीक है, क्लियर है बात। नेक्स्ट, ये क्वेश्चंस टीसी सर आपके साथ में डिस्कस करेंगे। अब हम लोग इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस पे आ जाते हैं भैया। चलो, how many compounds are soluble in aqueous NaHCO3? Aqueous NaHCO3 में कौन कौन से कंपाउंड सॉल्यूबल है? वैसे तो एक्वस NaHCO3 किसके लिए देखते हैं हम लोग, COH का टेस्ट के लिए देखते हैं कि वो देता है, लेकिन अगर COH से भी ज्यादा एसिडिक कंपाउंड्स है हमारे पास में जिनका पीके ज्यादा है, वो NaHCO3 के साथ में रिएक्शन दे सकते हैं। ये वाला फिनॉल नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है, बिल्कुल दे सकता है। ये वाला सेकंड वाला नहीं देगा, थर्ड वाला COH group है, बिल्कुल दे देगा। नेक्स्ट OH CS3 दे रखा है, नहीं देगा। फिनॉल नॉर्मली नहीं देता, लेकिन अगर नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है तो दे सकता है। COH है, बिल्कुल दे देगा। यहाँ पे ये बिल्कुल दे देगा, हाईली एसिडिक होता है, जैसे ही क्यों नेगेटिव चार्ज आएगा, ये इधर, ये इधर, और हम लोग इधर इसको रोटेट करवा सकते हैं। मतलब जो कॉन्जुगेट बेस बन रहा है वो हाईली स्टेबल बन रहा है, तो मतलब ये भी हमारे पास में हो सकता है। ये वापस से पिरिडीन के ऊपर फिनॉल है तो भी भैया इसकी इतनी ज्यादा वैल्यू नहीं होती, ये भी नहीं होगा। तो कितना आंसर है हमारे पास में जो NaHCO3 के साथ में रिएक्शन कर सकता है, 1 2 3 4 0 4 अपने पास में आंसर बन जाएगा, 1 2 3 4। बात क्लियर है? ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Minimum number of carbon atoms in alkyne to show optical isomerism is. Minimum number of carbon atom in alkyne to show optical isomerism, देखें इसको, ठीक है, देखो कार्बन है, इसके ऊपर एक हाइड्रोजन जोड़ देते हैं, हमें कायरल सेंटर जनरेट करना है। एक क्या जोड़ देते हैं हम लोग इसके ऊपर, मिथाइल जोड़ देते हैं, एक इथाइल जोड़ देते हैं, और एक मैंने क्या जोड़ा इसके ऊपर, ट्रिपल बॉन्ड तो बनाना ही है, एल्काइन चाहिए मुझे, तो ये मैंने ट्रिपल बॉन्ड बना दिया, बन गया कायरल सेंटर। क्या इससे कम में पॉसिबल है इसमें कायरल सेंटर बनाना? नहीं, एल्काइन होना चाहिए, और कोई हेटेरोएटम ले नहीं सकते क्योंकि सिर्फ एल्काइन ही बोला है। तो कितने कार्बन हो गए, 1 2 3 4 5 6, आंसर क्या आ जाएगा, 0 6। बात क्लियर?
ओके, ये सारे क्वेश्चन फिर नेक्स्ट आप लोगों के साथ में टीसी सर डिस्कस करेंगे। ठीक है भैया, ये आपका मेंस का पेपर हुआ, एडवांस का सॉल्यूशन भी जरूर देखना, ठीक है, और अच्छे से पेपर करो, अच्छे से तैयारी करो। Best of luck.
Hello दोस्तों, तो स्वागत है आपका CLC के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। मैं TC Gupta, team chemistry CLC Sikar. तो आज हम करने जा रहे हैं DCM for JEE major number 3। तो फिजिकल CHEMISTRY के लिए हम कंटिन्यू करते हैं। फिजिकल यहाँ से स्टार्ट है क्वेश्चन 15 से। फर्स्ट ऑफ ऑल हम मेन का करने जा रहे हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, एडवांस की बात करेंगे। तो 15 क्या कहता है, the highest value of E by M. E by M को बोलते हैं हम क्या, स्पेसिफिक चार्ज, विशिष्ट आवेश अगर हिंदी में बात करें तो। For anode rays has been observe when the discharge tube is filled with. Anode किरणों के लिए ई बाई एम का अधिकतम मान प्रेक्षित किया गया जब निरावेशित नलिका में कौन सी गैस भरी हुई है। तो E by M specific charge क्या होता है, the ratio of charge and mass, charge upon mass. It means clear सी बात है, यानी आवेश बटे द्रव्यमान। चार्ज के तो क्या होगी, समानुपाती प्रोपोर्शनल, और मास के क्या होगी, व्युत्क्रमानुपाती इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अभी क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, मैक्सिमम यानी हाईएस्ट वैल्यू, यानी अधिकतम मान। और एनोड किरणों की बात करें तो एक काम करते हैं, हम चार्ज सब पे सेम मान लेते हैं क्योंकि चार्ज की बा-, बात नहीं कर रहा। तो अगर चार्ज कांस्टेंट होगा तो क्या होगा, ई बाई एम जो स्पेसिफिक चार्ज है इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, मास। क्या हो जाएगा, मास हो जाएगा। यानी मास जिसका सबसे कम होगा उसके लिए ई बाई एम क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो देखो मास की बात करें, एन टू गैस का मोलर मास 28 होता है, एस टू का 2 होता है, ओ टू का 32 होता है, हीलियम का 4 होता है। सबसे कम किसका है, एस टू गैस है। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, थर्ड आ जाएगा। मास सबसे कम, ई बाई एम मैक्सिमम। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 की। In the equilibrium SO2Cl2 से क्या बन रहा है, SO2Cl2 is equilibrium with SO2 plus Cl2। Clear, ठीक है। टेम्परेचर है 2000 केल्विन और प्रेशर है 10 एटीएम। प्रेशर कितना है, 10 एटीएम है और टेम्परेचर है 2000 केल्विन।
Percentage Cl2 equal to percentage O2, Cl2 और O2, sorry SO2 and Cl2, percentage SO2 and Cl2 equal है कितना है, 40% है बाय वॉल्यूम। तो हमें देखना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। फर्स्ट थर्ड में केपी की वैल्यू पूछ रहा है, सेकंड में आपको मोल का रेशियो दे रखा है, थर्ड में भी फोर्थ में मोल की ही बात कर रहा है। सामने पर यह अभिक्रिया है, तापमान है, दाब है, ठीक है, और आयतन के अनुसार दोनों का 40-40% है। तो देखना हमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो क्या करते हैं, देखो स्टैंडर्ड क्या है इसमें, प्रोसेस केपी की बात कर लें, और केपी कभी भी इनिशियल मोल पे डिपेंड नहीं करता है। तो इनिशियल मोल क्या लेते हैं, वन लेते हैं, वन जीरो जीरो, क्लियर। अब हम ये मान लेते हैं कि वियोजन की मात्रा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा है, तो वन में से अल्फा अगर डिसोसिएट होता है तो इसके वन से कितने बनते हैं बेटा, वन ही बनता है ना, तो अल्फा से अल्फा ही बनेगा और अल्फा ही बनेगा। क्लियर, आई बात समझ में। अब बात करें केपी, तो केपी के लिए क्या चाहिए, पार्शियल प्रेशर। क्या चाहिए, पार्शियल प्रेशर चाहिए। तो पार्शियल प्रेशर क्या होता है, mole fraction into total pressure, ठीक है। तो क्या होगा SO2 Cl2 का, SO2 Cl2 के मोल, SO2 CO2 के मोल अपॉन टोटल मोल कितने हो गए, one minus alpha plus alpha plus alpha कितने हो गए, one plus alpha into pressure P. यहां क्या आएगा, alpha upon one plus alpha into total pressure P, alpha upon one plus alpha into total pressure P, यही आएगा। तो केपी की वैल्यू आ गई यहाँ पे, क्या आ गई, this into this upon this, तो क्या हो जाएगा alpha square P upon one minus alpha square. अपने पास पी की वैल्यू है, अल्फा की नहीं है, बट क्या दे रखा है कंडीशन की SO2 Cl2 का जो बाय वॉल्यूम है वो क्या होगा, 40% है। अब आइडियल गैस इक्वेशन, आदर्श गैस समीकरण में हम क्या पढ़ते हैं, PV equal to nRT, ठीक है। तो V proportional N यानी वॉल्यूम का रेशियो जो होगा वही मोल का आएगा। It means क्या होगा, SO2 के जो मोलों का जो परसेंटेज है वो कितना आएगा, 40%। तो SO2 के मोल का जो परसेंटेज है क्या होगा, SO2 के mole alpha upon total mole one plus alpha, ये कितना है 40%, यानी 40 अपॉन 100, 40 अपॉन 100 हो जाएगा बेटा, ठीक है। आई बात समझ में। ये कितना हो गया, क्रॉस पॉइंट फोर हो गया क्या, तो alpha upon one plus alpha equal to क्या हो गया, 0.4। तो यहां से हम सोल्व करेंगे तो alpha equal to 0.4 plus 0.4 alpha, clear. अब alpha minus 0.4 0.6 alpha और अल्फा हो जाएगा आपका 0.4 बाई 0.6 यानी 2 बाई 3, क्लियर। अब अल्फा की वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं तो केपी आ जाएगा, ठीक है। तो देखो केपी सोल्व करता हूं मैं, केपी इक्वल टू हो जाएगा अल्फा स्क्वायर यानी टू बाई थ्री का स्क्वायर क्या होगा, four by nine into total pressure कितना था, टेन था, ठीक है, अपॉन वन माइनस फोर by nine क्या बचेगा, फाइव बाई नाइन, नाइन से नाइन कैंसिल, फाइव टू टाइम जाएगा, इट मीन्स क्या हो गया, एट। तो केपी की वैल्यू आ गई एट। देखते हैं एट कौन सा ऑप्शन है, थर्ड है, तो थर्ड आपका करेक्ट है। क्लियर। फर्स्ट में केपी टू है, सेकंड क्या पूछ रहा है देखो, S O two C L two के मोल अपॉन एस ओ टू के मोल, तो S O two C L two के मोल कितने हैं, one S alpha upon S O two के मोल कितना है, अल्फा। इसकी वैल्यू वन बाई फोर आ रही है, चेक कर लो, one minus alpha one minus two by three one by three upon alpha two by three. तो अगर थ्री से थ्री कैंसिल तो ये वैल्यू कितनी आ रही है, वन बाई टू आ रही है, और यहाँ क्या गिवन है, वन बाई फोर गिवन है, इसलिए ये वाला ऑप्शन भी इनकरेक्ट है। इसको भी चेक कर ले बेटा। ये कह रहा है कि तीनों के मोल इक्वल है, ऐसा है ही नहीं। देखो ये वन माइनस अल्फा है, ये अल्फा ये अल्फा है, ये two by three two by three और one minus two by three one by three, तीनों इक्वल नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा आपका, केपी इक्वल टू एट, यानी आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। सेवनटीन पढ़ते हैं, equal volume of one M, molarity one है, each of potassium permanganate and potassium dichromate are used to oxidize Fe plus two solution acidic medium. The amount of Fe oxidized will ज़्यादा more with uh, potassium dichromate, potassium permanganate या equal with both या cannot be determined. One M K M N O four तथा K two C R two O C one के समान आयतन को अम्लीय माध्यम में Fe plus two को ऑक्सीकृत करते हैं तो ज्यादा ऑक्सीकृत कब होगा, ठीक है। तो देखो ध्यान दो, Fe plus two solution को ऑक्सीडाइज तो क्या होगा, Fe plus two oxidise होगा किसमें, Fe plus three में। और अगर परमैंगनेट से करें तो एसिडिक मीडियम है, पता है कि क्या होता है, Mn plus two. और वैलेंस फैक्टर चाहिएगा हमें, क्योंकि अल्टीमेटली देखना किससे, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, ग्राम तुल्यांकों की संख्या से देखना है ना। तो वैलेंस फैक्टर क्या होता है रेडॉक्स में, change in ON per molecule, ठीक है, प्रति अणु ON में परिवर्तन। तो यहां देखो दो से तीन, एक का चेंज हो गया तो इसका वैलेंस फैक्टर एक हो गया क्या, ठीक है। यहां प्लस सेवन है और यहां प्लस टू है, कितने का चेंज आ रहा है पर मोलिक्यूल, फाइव का, तो ये वैलेंस फैक्टर कितना हो गया, फाइव हो गया, कितना हो गया, फाइव।
और बात करें K two C R two O seven, तो dichromate C R two O seven minus two, और एसिडिक मीडियम में पता है क्या बनता है, क्रोमियम प्लस थ्री बनता है। अब वी एफ क्या होता है, change in O N per molecule. Per molecule की बात करेंगे ना, प्रति अणु, तो इसके एक मोलिक्यूल में क्रोमियम के दो हैं, तो एक का ओ एन कितना है प्लस सिक्स, तो दो का ट्वेल्व, यहाँ एक का थ्री, तो टू का सिक्स, ट्वेल्व टू सिक्स यानी इसका वी एफ हो गया सिक्स। अब करना क्या है, number of gram equivalent of Fe plus three, Fe plus two will be equal to number of gram equivalent of OA oxidizing agent, यही करना है। और नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट के तीन फॉर्मूले हैं, mole into valence factor, normality into volume, ठीक है, और क्या है डब्ल्यू अपॉन ई। अब यहाँ क्या दे रखा है, एफ ई प्लस टू के तुम सेम माने इक्विवेलेंट, भाई अगर OA के ग्राम इक्विवेलेंट ज्यादा होंगे, OA के भाई मोलरिटी दोनों की सेम है, तो क्या होगा, इसके लिए हम एन इंटू वी एफ, तो बात करें M N O four minus, तो M N O four minus की क्या होगा, एन इंटू we लगा दें, तो नॉर्मल क्या होता है, मोलरिटी इंटू क्या होता है, वी एफ। वी एफ कितना होगा इसका, देख कितना निकाला हमने फाइव, क्लियर, इंटू क्या आएगा इसका जो भी वॉल्यूम लेंगे। और डाइक्रोमेट की बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वही एम वी एफ सिक्स, तो देखो वी एफ ज्यादा, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट ज्यादा, और नंबर ऑफ ग्राम ज्यादा होगा तो ज्यादा एफ ई प्लस टू क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। क्लियर, मोलरिटी सेम रखी है हमने, वॉल्यूम सेम रखी है, तो वैलेंस फैक्टर ज्यादा होगा तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट क्या होंगे, ज्यादा होंगे, तो ज्यादा किसके साथ आएगा, K two C R two O seven के साथ ज्यादा होगा। क्लियर बेटा। नेक्स्ट हम बात करें question 18, the R M S speed of the gas molecule at temperature है 300 केल्विन, प्रेशर है 1.5 बार और वैल्यू है 1 into ten power four centimetre per second. Clear, if both temperature and pressure क्या कर रहा है, रेज थ्री टाइम्स, तीन गुना कर रहा है, the R M S speed of the gas, ठीक है, एक गैस के अणुओं की 300 केल्विन ताप तथा 1.5 बार प्रेशर पर आरएमएस वेग का मान है, और प्रेशर और टेम्परेचर दोनों को थ्री टाइम्स कर रहा है। तो वी आर एम एस देखो, वी आर एम एस का फॉर्मूला क्या होता है, root three R T upon M. Clear.
अब डिपेंड कर रहा है, देखो एम मोलर मास पे, तो मोलर मास तो गैस का चेंज हो नहीं सकता ना, ठीक है। आर क्या है, यूनिवर्सल गैस को ओनली डिपेंड इस पे कर रहा है, टेम्परेचर पे कर रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखो, पहले क्या करेंगे हम, यानी पहले वी आर एम एस कितना है, one into ten S to power four equal to क्या लगा देंगे, three R by M, constant है, और टेम्परेचर कितना है, टी ले लें, थ्री टाइम्स कर रहा है। अब मान लेते हैं ये we dash हो गया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा थ्री आर अपॉन एम और टी की जगह हो जाएगा थ्री टी, थ्री टाइम्स कर रहा है ना, टेम्परेचर को भी कर रहा है और प्रेशर को भी कर रहा है। अब वी डैश अपॉन we हमें निकालना क्या है कि कितना होगा आर एम एस, तो क्या करना है V dash upon equation two मान ले इसको, टू अपॉन वन कर दे बेटा, तो V dash upon one into ten S to power four और this upon this करेंगे तो क्या होगा, देखो थ्री आर बाई एम से three by M cancel होगा, थ्री टी अपॉन टी, तो रूट में क्या आएगा टी थ्री बचेगा। It means क्या आएगा V dash root three into ten S to power four semi per second, unit same रहेगी नहीं ना, आपका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। प्रेशर से यहाँ पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, अगर हम रिप्लेस भी करें, ठीक है, तो ये फॉर्मूला क्या बनता है root three P upon density. तो यहाँ देखो यहाँ प्रेशर भी थ्री टाइम है, तो आंसर वही आएगा, प्रेशर से करो या टी से करो, दोनों में इफेक्ट एक का ही पड़ेगा। क्लियर। पर मोस्टली हम यूज क्या करते हैं, root three R T by M use करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की, सॉल्यूशन का क्वेश्चन है, ठीक है, रोटलो पे बेस है, पढ़ें इसको। VP of chloroform and dichloromethane are 200, यानी क्लोरोफॉर्म का 200 है और डाइक्लोरोमीथेन का 41.5 mm ऑफ Hg है। Vapour pressure of the solution obtained by mixing, chloroform का आपका 25.5 ग्राम लिया है और 40 ग्राम क्या है, डाइक्लोरोमीथेन है। यानी total vapour pressure of solution determine करना, यानी राउल्ट लॉ यूज होगा। 25 डिग्री सेल्सियस तापमान पर क्लोरोफॉर्म तथा डाइक्लोरोमीथेन की वाष्प दाब की वैल्यू है, ठीक है, 200 क्लोरोफॉर्म का है और ये डाइक्लोरोमीथेन का है। समान ताप पर 25.5 आपके पास क्या है, क्लोरोफॉर्म है और 40 ग्राम क्या है, डाइक्लोरोमीथेन है। तो विलयन का वाष्प दाब क्या होगा, तो राउल्ट लॉ का फॉर्मूला क्या है, पी टोटल इक्वल टू क्या होता है, P naught A into X A plus P naught B, ये अप्लाई करेंगे हम इंटू एक्स बी। ये है टोटल वेपर प्रेशर, कुल वाष्प दाब। पी नोट ए, भाई दो कंपोनेंट है ए और बी, पी नोट ए और पी नोट बी क्या है, प्योर फेज में वेपर प्रेशर, शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब जो दे रखा है ना अपने को वैल्यू 200 और 41.5। और एक्स ए क्या है, mole fraction of A in the solution, X B क्या है, mole fraction of B in the solution. Clear? तो देखो पी नोट ए, हम एक काम करते हैं, ए मानते हैं हम किसको, क्लोरोफॉर्म को। ए लेते हैं हम किसको, क्लोरोफॉर्म को ले लेते हैं, और बी मान लेते हैं दूसरा कौन सा है, dichloromethane, C S two C L two. Clear? तो पी नोट यानी क्लोरोफॉर्म का वीपी कितना है, क्लोरोफॉर्म का VP 200 into mole fraction of chloroform क्या आएगा, moles of chloroform upon total mole. तो क्लोरोफॉर्म के मोल कितने होंगे, वेट कितना है 25.5 ग्राम, तो 25.5 अपॉन मोलर मास कितना है seventy, thirty five point five three, one zero six point seven और कितना हो गया thirteen, one one nine point five upon, upon क्या करना है, इंटू कर दो बेटा, पी नोट ए और एक्स से क्या होगा, moles of this upon total mole. तो टोटल मोल आपके हो जाएंगे 25.5 अपॉन 119.5 प्लस डाइक्लोरोमीथेन के 40 ग्राम है और डाइक्लोरोमीथेन का मोलर मास कितना हो रहा है बेटा, 71 तो क्लोरीन का हो गया और 14 85 हो गया क्या, तो ये 85 हो गया। ठीक बेटा, तो ये तो वैल्यू किसकी आ गई बेटा, एक्स ए की। किसकी आ गई, एक्स ए की। पी नोट ए इसको सोल्व करना पड़ेगा, plus P naught B, P naught B कितना है 41.5 into X B, X B यानी मोल्स ऑफ बी, बी क्या है डाइक्लोरोमीथेन, 40 अपॉन 85 अपॉन क्या होगा 40 अपॉन 85 प्लस सेम आएगा 25.5 अपॉन 119.5। क्लियर बेटा, आई बात समझ में? इसको न्यूमेरिकल हम सोल्व कर लेंगे और सोल्व करने के बाद आपका फाइनल आंसर क्या आएगा 19.63 mm ऑफ एच जी। ये सोल्व कर लेना, ठीक है, इन दोनों की वैल्यू निकाल लेना, डिवाइड कर लेना, मल्टीप्लाई कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ईसीएस वाला कॉन्सेप्ट है और बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, जनरल क्वेश्चन आता है इससे NEET में, सॉरी JEE में। The standard reduction potential for Zn plus two to Zn, nickel plus two to nickel Fe, value given है, ठीक है।
Will be spontaneous, यानी ये रिएक्शन अपने आप कब होगी, यानी अगर बात करें हिंदी में तो सबके एसआरपी के यानी मानक अपचयन विभव के मान दिए हुए हैं, तो अभिक्रिया स्वतः कैसे होगी? तो देखो काम आएगा ईसीएस, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, वैद्युत रासायनिक श्रेणी। और हमें पता है कि ईसीएस में जो मेटल का अरेंजमेंट किया गया है, एलिमेंट को अरेंज किया गया है, वो एसआरपी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। यानी टॉप टू बॉटम क्या होता है ईसीएस में? ईसीएस में क्या होता है, टॉप टू बॉटम क्या होता है बेटा? एसआरपी, मानक अपचयन विभव, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू क्या होती है? इंक्रीज। ठीक, तो एक काम करते हैं, इसको अरेंज करते हैं, top to bottom increasing order में अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे कम वैल्यू किसकी है? सबसे कम है minus zero point seven six, किसकी है ये? जिंक की। तो ऊपर ही पर क्या आएगा? जिंक आएगा। क्लियर। उसके बाद वैल्यू है minus zero point four four, ये वैल्यू किसकी है बेटा? एफ ई की है, तो फिर एफ ई आएगा। और सबसे कम आपकी, सॉरी मैक्सिमम आपकी होगी माइनस जीरो पॉइंट टू थ्री, तो ये है निकल की। क्लियर। तो ईसीएस के अकॉर्डिंग हमने इसको अरेंज कर लिया एसआरपी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में। और ईसीएस का बेसिक फंडा है, दिमाग में सेव कर लो। ईसीएस में दो एलिमेंट होंगे, रिएक्शन दो में तो हो रही है, एक्स और वाई। देखो तो एक होगा अपर, एक होगा लोअर, एक ईसीएस में ऊपर होगा, एक नीचे होगा। और ये ध्यान रखना बेटा, ऊपर वाले का अपर का ऑलवेज क्या होगा? ऑक्सीडेशन होगा। क्या होगा? ऑक्सीडेशन। और नीचे वाले का ऑलवेज क्या होगा? रिडक्शन होगा। और आपको पता है जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो होता है रिड्यूसिंग एजेंट आर ए, और नीचे वाला ओ ए। क्लियर बेटा, आई बात समझ में? यानी दो एलिमेंट कंपेयर करना तो ऊपर वाले का ऑक्सीडेशन करना, नीचे वाले का रिडक्शन करना है। अगर ऐसा है तो स्पॉन्टेनियस होगी, अगर ऐसा नहीं है तो नहीं होगी। तो देखो इसमें क्या हो रहा है, एक्स का तो क्या हो रहा है, एक्स से एक्स प्लस टू, एक्स का तो क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन, तो एक्स तो ऊपर आना चाहिए, और वाई का प्लस टू से जीरो, ओ एन कम हो गया तो वाई का रिडक्शन। तो एक्स जो मेटल होनी चाहिए वो ऊपर वाली होनी चाहिए और वाई नीचे वाली। तो पहला ऑप्शन देखिए बेटा, एक्स निकल है, वाई एफ ई है, तो देखो निकल ऊपर है, ऊपर आ रहा है क्या? नहीं, निकल नीचे है, एफ ई ऊपर है, मामला उल्टा है, तो पहला ऑप्शन आपका रॉन्ग हो गया। क्लियर। सेकंड देखो, एक्स निकल और वाई जिंक, ठीक है, क्या हो रहा है? निकल ऊपर है क्या? नहीं, निकल नीचे नीचे, बिल्कुल गलत होगा। X F E Y zinc, तो एक्स आपका एफ ई लेता हूं, वाई जिंक, फिर मामला मेरे को गड़बड़ लग रहा है। देखो ऊपर जिंक करना चाहिए, देखो ऊपर ऊपर जिंक है ना, एफ ई क्या है, नीचे वाला ऊपर आ गया भाई, एक्स ऊपर होना चाहिए ना। तो यहाँ पे एफ ई और जिंक में देखे तो एफ ई नीचे है, जिंक ऊपर है, इसलिए ये भी क्या है, इनकरेक्ट है बेटा। क्लियर। फोर्थ, एक्स जिंक है और वाई क्या है, निकल है। देखो जिंक ऊपर आ रहेगा, बिल्कुल ऊपर आ रहा, निकल नीचे तो हो जाएगा बेटा। क्लियर। ऊपर वाले का ऑक्सीडेशन, नीचे वाले का रिडक्शन, ये फंडा हम दिमाग में सेव रखें हमेशा आप। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा, फोर्थ आ जाएगा बेटा। क्लियर। अब बात करते हैं हम सेक्शन डी की। सेक्शन डी में क्या है अपने न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप, जिसका आंसर क्या होगा आपका, इंटीजर वैल्यू आएगी। क्लियर। तो देखो बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिजिकल की बात कर रहे हैं, तो क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, पढ़ते हैं क्या है question. At 25 degree Celsius temperature molar conductance of 0.1 M ammonium hydroxide, ammonium hydroxide की मोलर कंडक्टेंस, अगर यूनिट देखें तो किसकी बात कर रहा है ये, कप्पा की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, sorry lambda M, molar conductance lambda M की यूनिट है, तो लैम्डा एम की बात कर रहा है। लैम्डा एम आपकी वैल्यू है 9.54 और यूनिट क्या है, ohm inverse semi square per mole, जिसको बोलते हैं मोलर कंडक्टिविटी भी हम बोल सकते हैं। ठीक है। एंड एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, यानी किसकी वैल्यू है, limiting molar conductivity, lambda M infinite की वैल्यू है 238। क्लियर, यूनिट सेम है। और इसकी जो मोलारिटी है वो है 0.1 एम। ये डेटा किसका गिवन है, 0.1 एम का गिवन है बेटा। आगे पढ़ें, the percentage ionization of 0.4 M, करना क्या है, 0.4 एम अमोनियम हाइड्रोक्साइड का क्या निकालना है, परसेंटेज आयोनाइजेशन अल्फा निकालना है, या अल्फा का परसेंटेज निकाल लो। ठीक है, देखो इसमें क्या परसेंटेज पूछ रहा है बेटा, तो परसेंटेज ही आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, 100 से अल्फा निकाल के 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक बार पढ़ते हैं हिंदी में भी। 25 डिग्री सेल्सियस मोलर ताप पर 0.1 एम अमोनियम हाइड्रोक्साइड की मोलर चालकता, लैम्डा एम को ही बोलते हैं बेटा, इसका मान है 9.54, मात्रक है ohm inverse semi square per mole. और अनंत तनुता पर इसकी मोलर चालकता लैम्डा एम इनफाइनाइट 238 है। समान तापमान पर टी चेंज नहीं हुआ है, 0.4 वाले का अल्फा आपको निकालना है और परसेंटेज में निकालना है बेटा, क्लियर। तो एक काम करते हैं, पहले 0.1 एम के लिए अल्फा निकाल लें। अल्फा का फॉर्मूला क्या होता है, लैम्डा एम अपॉन क्या होता है, लैम्डा एम इनफाइनाइट, यही होगा। रख दें वैल्यू 9.54 अपॉन 238, और परसेंटेज के लिए 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और इसको आप सोल्व करोगे तो क्या आएगा, ये आएगा 4%। क्या आएगा, 4% आएगा, क्लियर। यानी 0.1 एम के लिए 4% आया, बट ध्यान देना किसके लिए करना है कैलकुलेट, 0.4 एम के लिए। अब वीक NH4OH क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, वीक बेस है, और वीक इलेक्ट्रोलाइट का जो डिसोसिएशन कांस्टेंट है केबी, केबी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। केबी क्या रहेगा, कांस्टेंट, यानी केबी इक्वल टू क्या होगा, केबी डैश। और केबी क्या होता है वीक के लिए, जब अल्फा बहुत कम होता है तो सी अल्फा स्क्वायर क्या होता है, सी अल्फा बहुत कम है, ओनली 4% है। तो सी वन पहले concentration into alpha one square equal to क्या कर देंगे, C two into alpha two square. C one यानी पहले वाली कंसंट्रेशन कितनी है, 0.1 है, पहले का अल्फा कितना है 4%, तो 4 का स्क्वायर क्या होगा, 4 into four equal to C two कितना हो गया। अब जो कंसंट्रेशन हो गई वो हो गई कितनी, 0.4 एम। तो ये आपका सी टू आ गया इंटू अल्फा टू का स्क्वायर। यहाँ से आपको अल्फा टू कैलकुलेट करना पड़ेगा और परसेंटेज में आएगा क्योंकि 4 मैंने परसेंटेज में रखा है, तो डायरेक्टली यहाँ से जो आंसर आएगा परसेंटेज में आएगा। तो पॉइंट से पॉइंट उड़ा दो, 4 से 4 उड़ा दो, अल्फा स्क्वायर 4 आ गया तो अल्फा टू आपका आ गया 2%। तो आंसर क्या आएगा आपका, 2% आंसर आ जाएगा। ओके बेटा, क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं 4 की। If there are 3 moles of atoms present in the packing of pattern ABC ABC, find the number of moles of tetrahedral void। ठीक है, ABC ABC संकुलन प्रतिरूप में परमाणुओं के 3 मोल हैं तो चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या। तो देखो सिंपल सा फंड है, सॉलिड स्टेट क्वेश्चन है। Number of TV tetrahedral voids क्या होता है, 2z, जहां जेड क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल। अब नंबर ऑफ पार्टिकल क्या होगा, जेड कितना है, 3 मोल है, और आपको जो आंसर है find the number of mole के फॉर्म में निकालना है, तो 2 इंटू थ्री कितना हो गया, 6 मोल आपका आंसर हो गया। ऑक्टाहेड्रल वॉइड की बात करता तो ओनली 3 आ जाता। टीवी का फॉर्मूला टू जेड है, ओवी का ओनली जेड पता है हमें, और बहुत सिंपल क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से।
नेक्स्ट हम बात करते हैं zero point one M H X, एक दुर्बल मोनोप्रोटिक अम्ल। It means देखो ये क्या है, वीक मोनोप्रोटिक क्या है, एसिड है। क्या है, एसिड है, ठीक है। कि जलीय विलयन की चालकता की जो वैल्यू है वो है five into ten S power minus four siemens metre inverse. यानी ये वैल्यू अगर मात्रक देखें तो ये किसकी वैल्यू है, कप्पा की वैल्यू है। किसकी वैल्यू है, कप्पा। और कितनी वैल्यू है, five into ten S power minus four siemens metre inverse, ठीक है। It means देखो यूनिट से अगर देखें तो ये यूनिट किसकी है, कंडक्टिविटी। किसकी यूनिट है बेटा, कंडक्टिविटी। यानी ये कंडक्टिविटी की वैल्यू है अपने पास कितनी, five into ten S power minus four siemens metre inverse, ठीक है। हमें lambda M infinite limiting molar conductivity H plus की है और एक्स माइनस की है, तो पी के ए निकालना है। क्या निकालना है, पी के ए, ठीक है। डेटा देखो बताया मैंने आपको। अब देखो वो पी के ए के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले के ए निकालना पड़ेगा। के ए क्या होता है, सी अल्फा स्क्वायर होता है, सी होती है कंसंट्रेशन, यूज किया हमने, और अल्फा क्या होता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ठीक। तो अल्फा के लिए मैंने फॉर्मूला क्या बताया था अभी आपको, lambda M upon lambda M infinite. अब यहाँ पे लैम्डा एम की वैल्यू नहीं है, किसकी वैल्यू है, कप्पा की वैल्यू है। तो हमें पता है लैम्डा एम क्या होता है, कप्पा अपॉन मोलरिटी। और यहां ध्यान देना, अगर यूनिट मीटर में है, मीटर स्क्वायर आ रहा है, तो ten S power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे, और अगर सेमी स्क्वायर आता तो ten S power plus three से करते हैं। लॉजिक क्या है, मोल पर लीटर है भाई, यूनिट ऑफ एम मोलरिटी क्या है, मोल पर लीटर, लीटर को मीटर क्यूब में चेंज करना पड़ेगा मीटर के साथ, और सेमी के लिए सेमी के साथ करना पड़ेगा, सेमी क्यूब में करना पड़ेगा ना। तो मीटर क्यूब तो माइनस थ्री एम क्यूब होता है और सेमी क्यूब में प्लस थ्री सेमी क्यूब होता है, इसलिए मीटर क्यूब मीटर स्क्वायर जब भी अगर आप देखो यहाँ पे तो ten S की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करना मत भूलना, ठीक है। और कोलराउश लॉ अगर अप्लाई कर दें तो lambda M infinite of H X क्या होगा, lambda M infinite of H plus plus lambda M infinite of X minus, और दोनों की वैल्यू गिवन है देखो कितनी कितनी, zero point zero one plus zero point sorry zero point zero one H plus की नहीं एक्स माइनस की है, ऐड करना है तो मैं कर देता हूँ, ठीक है, यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव। और इसकी यूनिट क्या है, वही सेम है क्या, siemens metre square per mole, metre में ही है। तो देखो वैल्यू निकाल लें हम यहाँ से, लैम्डा एम की जो वैल्यू है यहाँ एकदम अल्फा इक्वल निकाल लेते हैं अल्फा, ठीक है। तो देखो अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, अल्फा हो जाएगा लैम्डा एम यानी कप्पा, कप्पा की वैल्यू कितनी है five into ten S to power minus कितनी है फोर, माइनस फोर ही है ना, देख लेते हैं एक बार, माइनस फोर ही है, ठीक है बेटा। अपॉन मोलैरिटी कितनी है, कंसंट्रेशन कितनी है, मोलैरिटी की वैल्यू है जीरो पॉइंट वन एम, तो ten S power minus one into ten S power minus किससे करना पड़ेगा बेटा, थ्री से। अब इसकी यूनिट ये हो जाएगी सेम, कौन सी वाली, जो लेमडा एम की है, siemens metre square per mole. Upon क्या करेंगे, लेमडा एम इनफाइनाइट कितनी आ रही है जीरो पॉइंट जीरो फाइव यानी five into ten S power minus two. Clear आ गया अल्फा, यहाँ से सोल्व कर लें इसको, फाइव से फाइव कैंसिल, पावर देख लो बेटा minus four minus three minus seven ऊपर है और माइनस थ्री नीचे तो माइनस फोर आएगा। और के ए क्या होगा वीक के लिए, अल्फा बहुत कम मतलब क्या होगा सी अल्फा स्क्वायर, ठीक बेटा। और सी की वैल्यू कितनी है, सी की है ten S power minus one into alpha square कितना है माइनस एट यानी ten S power minus nine. अब एल पी सॉरी के आ गया ten S power minus nine, तो पी के क्या होगा, सिंपल सी बात है, पी के होता है माइनस लॉग ऑफ के। अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो आंसर क्या आ जाएगा नाइन, आपका इंटीजर में आंसर आ जाएगा। क्लियर। तो इसी के साथ ये सॉल्यूशन हम फिनिश करते हैं, मिलते हैं हम एडवांस में। ओके बेटा, thank you बेटा, जय CLC.